नमस्कार मैं मयूरी और मैं बनाने जा रही हूँ एक इनोवेटिव दिश अचारी आलू लाल भोपला चलिए इंग्रीडियन्स देखें लाल भोपला डाइसो ग्राम, दो मीडियम साइज के आलू, आधा कप दई, दो टेबल स्पून अचार का मसाला जो बाजार से मिल जाता है आसानी से छोटा बारिक कटा टमाटर, दो छोटी बारिक कटी हरी मिर्च, आधा टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, एक टीस्पून हल्दी पाउडर, दो टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून जीरा, एक कप पानी, दो या तीन टेबल स्पून तेल नमक स्वाद अनुसा तो चलिए बनाते हैं आचारी आलू लाल भोपला, फ्लेम ओन करेंगे, ओल डालेंगे दो टिपल स्पून, एक टी स्पून जीरा सौटे करेंगे, दो बारिक कटी चिलीज डालेंगे, ग्रीन चिलीज, अब इसमें हम भोपला डालेंगे, छोड़ा फ्राय करें इसे, अब इसमें हम टमाटर डालेंगे, एक छोटा बारिक कटा टमाटर, और सारे सुखे मथाले डाल देंगे, एक टी स्पून हल्दी पाउडर, आधा टी स्पून लाल मिर्ज का पाउडर, दो टी स्पून धनिया पाउडर, नमस, स्वाधनु साथ, अब इसे आप और बॉइल पटेटो, आलू और भूबला मिक्स करने के बाद, इसमें हम पानी डालेंगे, ग्रेवी के लिए, आधा कप पानी डालें, या फिर एक कप पानी डालें, जितने आपको ग्रेवी चाहिए, उतनी, आलू भूबले की सबजी के लिए, अचारी आलू भूबला के लिए हमें दही चाहिए, और ये रेडिमेट मसाला चाहिए, अचार का, सारे इंग्रीडियन्स मिलाने के बाद हम ये अचार जो है दई में मिक्स करेंगे, और सबजी में डाल देंगे, मेरे फ्रेंड्स जो है, उन्होंने कहा कि हम मीठा मीठा भूबला खाकर बोर हो चुके हैं, इसलिए ये जो है, एक नया वराइटी हमने बनाया है, मिक्स्चर जो है, इसमें हम डाल देंगे, अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, जिसमें हमने दई और अचार पेंटा था, उसमें हम पानी डालेंगे और सबजी में अड़ करेंगे, इसे हम ढग देते हैं, और 10 से 12 मिर तक पकाएंगे, क्योंकि भूपला है, जल्दी पक जाएगा, चलिए अचारी भूपला जो है पक चुका है, इसे हम थेपले के साथ खाएंगे, क्योंकि अचार का टेस्ट है, वो थेपले के साथ बहुत बढ़िया लगता है, आप चाहें तो इसे खीचरी के साथ भी खा सकते हैं,